दोस्तों नमस्कार। artificial intelligence की दुनिया में आज एक एक खबर ने आज सबको चौंका दिया और वो खबर है OpenAI company के संस्थापक samaltman की बर्खास्तगी उनके सीईओ पद से। जो गवर्निंग बॉडी है OpenAI की, उसने एक लेटर इशू किया और उसने कहा कि लीडरशिप का जो काम samaltman को दिया गया था वो उस पर खरे नहीं उतर रहे थे, लिहाजा एक नई लीडरशिप की ज़रूरत है। और जिसके तहत उन्होंने Mira Murati, जो कि इनकी टेक्निकल विभाग की एक्सपर्ट थी या हेड थी, उनको सीईओ का काम दे दिया गया। हम OpenAI के बारे में सब लोग जानते हैं। artificial intelligence जो कि 1950 के दशक से इंट्रोड्यूस हुआ और उस समय हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम था एलन ट्यूरिंग का, जिन्होंने एक पेपर पब्लिश किया था कंप्यूटिंग मशीन और इंटेलिजेंस के ऊपर। उसके बाद से artificial intelligence की चर्चा शुरू हुई थी कि ये है क्या, इसका टेक्नोलॉजी की फील्ड में क्या उपयोग हो सकता है या मानवता के क्षेत्र में क्या हम कुछ ऐसा कर सकते हैं कि artificial intelligence का हम कुछ बेहतर इस्तेमाल कर सकें। जिस तरह से कंप्यूटर की टेक्नोलॉजी बाद में आई, तमाम तरह के इसमें रिसर्च बढ़े, लेकिन इसमें क्रांति कब आई artificial intelligence की? काम होता रहा पर क्रांति आई इसी कंपनी के फॉर्मेशन के बाद से। 2015 में जो मैं समझता हूं कि samaltman ने 5 और को फाउंडर्स के साथ मिल करके, जिसमें बहुत नामी गिरामी नाम टेस्ला के मालिक elonmush का भी है, वो भी इसमें शुरुआत में शामिल थे। हालांकि बाद में इन्होंने विड्रॉन कर लिया था क्योंकि उनके टेस्ला के साथ कुछ जो है कॉर्पोरेटिव इंटरेस्ट जो है कुछ क्लैश कर रहे थे। इसके अलावा ग्रेग बॉकमैन, जो कि इस इशू में उन्हों, उनको भी स्टेप डाउन कर दिया कर दिया गया, जो कि चेयरमैन थे कंपनी के। इसके अलावा machine learning expert Ilya Sutskever, John Schulman और जरेम्बा, ऐसी ऐसी पर्सनालिटी थे, सब अपनी अपनी फील्ड के माहिर। इन 5 लोगों ने मिलकर 2015 में ये कंपनी बनाई थी। इस कंपनी ने बहुत एक्सपेंशन किया और पिछले साल जिस तरह से ChatGPT लॉन्च किया गया, उसने तो एक पूरा नई क्रांति ही पैदा कर दी एक लोगों के माइंडसेट में। खैर, जब ये बर्खास्त किए जाते हैं, इसके बाद पूरी दुनिया में चर्चा होने लगती, तमाम तरह की twitter पूरे भर जाते हैं, लोग शॉक्ड हो जाते हैं कि ऐसा क्यों हो गया, जिसने पेड़ लगाया था उसी को निकाल कर बाहर कर दिया गया। खुद samaltman जो हैं वो शुरुआत में तो कहते हैं कि हम लोग बहुत शॉक्ड हैं, हम और ग्रेग दोनों, कि आखिर ऐसा डिसीजन जो है board of directors ने क्यों लिया, क्यों उनको लग रहा था कि हम कॉम्पिटेंट नहीं हो पा रहे हैं, हम उनके किस एक्सपेक्टेशंस को पूरा नहीं कर पा रहे हैं। यही एक मुद्दा है चर्चा का कि आखिर इतनी बड़ी कंपनी बनाने वाले व्यक्ति को, जो मेन पर्सनालिटी था, उसी में board of directors ने जो अपना वोटिंग राइट रखते होंगे, उन्होंने वोटिंग राइट को एक जगह अक्यूमुलेट करके ये बैकडोर एक्सपल्शन क्यों कर दिया? क्या कोई ऐसा रीजन था, कोई राज की बात है क्योंकि ये artificial intelligence तो बड़े बड़े अब इसके इसके प्लस और माइनस पर चर्चा हो रही है, और प्लस और माइनस पर artificial intelligence के लिए कोई बाहर के लोग कम चर्चा कर रहे थे। यही फाउंडर, इस कंपनी के फाउंडर जिन्होंने ऐसे ऐसे टूल बनाए जिस टूल के द्वारा आज डिफेंस की फील्ड में, आज एजुकेशन की फील्ड में, टेक्नोलॉजी की फील्ड में, आदमी के सोचने करने की किसी भी की फील्ड में आपका जो भी इमेजिनेशन हो सकता है, ये टूल आज जो काम कर रहा है उसके प्लस और माइनस पर चर्चा हो रही है। और चर्चा कहाँ होती थी? अमेरिकन कांग्रेस में इसी इशू को लेकर के हियरिंग हुई जिसमें सैम ऑल्टमैन ने खुद कहा कि artificial intelligence को गवर्न करना चाहिए गवर्निंग बॉडी के द्वारा, जो कि एक ग्लोबल बॉडी हो। यूएनओ में भी ये मुद्दा उठा कि artificial intelligence के क्या खतरे हो सकते हैं। आजकल तमाम इस पे आर्टिकल आ रहे हैं, जो लोग हमारे वीडियो देख रहे हैं, इस फील्ड से जुड़े होंगे, वो इसके प्लस और माइनस दोनों एस्पेक्ट की बात करते हैं। एक विजन लेके आए थे। क्या इसके आजकल जो इसकी हानियां हो सकती हैं अगर artificial intelligence को रेगुलेट ना किया गया, तमाम यूनिवर्सिटीज में जाकर के इस तरह की सैम ऑल्टमैन और elonmush बातें आजकल कर रहे थे, जो एक्स के मालिक हैं elonmush के, उनके तो तमाम आर्टिकल अभी इस विषय में आए हैं। तो क्या यही तो नहीं कोई कॉन्फ्लिक्टिंग कॉन्फ्लिक्टिंग इंटरेस्ट था या कोई और कॉर्पोरेट इंटरेस्ट है? क्योंकि इसमें तमाम नए इन्वेस्टर्स भी जुड़ गए हैं जो जो कि नए शेयर होल्डर हैं। तीस बिलियन डॉलर का इन्वेस्टमेंट तो अभी माइक्रोसॉफ्ट ने किया है। क्या इस तरह का कोई इकोनॉमिक इंटरेस्ट था जिसके कारण इस तरह की पर्सनालिटी को सैक किया गया? जहां तक मैं सैम ऑल्टमैन के बारे में मैं आपको बता दूं, क्या बंदा है, ऐसे बंदे आपके आसपास भी घर परिवार में चारों तरफ होंगे। आठ साल का बच्चा था और उस समय इसको एक कंप्यूटर दिया गया, वो कंप्यूटर भी एप्पल कंपनी का था, मैकिनटोश मेरे ख्याल से वो कंप्यूटर उस समय लाए थे Steve Jobs, नया नया कंप्यूटर था अस्सी के दशक में, आखिरी समय में, अस्सी के दशक के आखिरी ईयर्स में, और उस समय ये आठ साल इनकी उम्र रही होगी। तो जब आदमी को कोई नई चीज़ दो तो वो तो उसका उपयोग करता है। इन्होंने क्या किया, उसके सारे कलपुर्जे खोल डाले। ये ब्रेन था उस बंदे के दिमाग में। उसके बाद जब ये स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी गए, हालांकि डिग्री के इन्होंने वहां नहीं पूरी की, वहीं के दोस्तों के साथ मिलकर इन्होंने एक ऐप डेवलप कर लिया, लोकेशंस, यानी अभी आप देखते हैं कि आपको किसी को कुछ भी करना हो तो आप लोकेशन आप उसको सेंड कर देते हैं। ये लोकेशन की टेक्नोलॉजी को अपनी लूप्स ऐप के माध्यम से लाने वाला पहला व्यक्ति यही सैम ऑल्टमैन था। जब व्हाट्सएप नहीं आया था, फेसबुक शुरुआती फेज में था, उस समय इस टेक्नोलॉजी को इन्होंने लॉन्च कर लिया था। यानी आप आप इस आदमी का ब्रेन समझिए। और ये आदमी कहता था कि 2025 तक इनका एक पुराना लेटर मिला जिसमें ये चीज़ रिवील हुई है कि 2025 तक मेरे तीन विजन है कि जो असाध्य बीमारियां हैं, कैंसर जैसी बीमारियां हैं, इनको हमेशा के लिए ठीक करने के लिए, ये कहते थे कि इनका विजन था कि एक नई जीन एडिटिंग टेक्नोलॉजी को विकसित करेंगे। ये कहते थे न्यूक्लियर फ्यूजन को लेकर प्रोटोटाइप स्केल पर एक इसको और इफिशिएंट बनाने का काम करेंगे। artificial intelligence का काम उनका सपना था, वो तो उन्होंने पूरे ही कर दिया। ChatGPT किस तरह से हम लोगों के लिए यूजफुल है, दुनिया भर के लिए यूजफुल है, इसको उन्होंने कर ही दिया। लेकिन ये सैक क्यों कर दिए गए? ये वास्तव में बड़ी चर्चा का विषय है, बड़े शोध का विषय है। और इस तरह के व्यक्ति के साथ अगर ऐसी घटना होती तो आप सोचिए कॉर्पोरेट जगत की पॉलिटिक्स क्या टर्न लेती रहती है। इस समय दुनिया में इस तरह के यूथ, इनकी थर्टी एट ईयर अभी एज है, इस तरह के यूथ आज पूरी दुनिया को गवर्न कर रहे हैं, चाहे वो जुकरबर्ग हो, चाहे वो elonmush हो, चाहे वो samaltman हो, इन सब लोगों पे वास्तव में ये यूथ आइकॉन है, पूरी दुनिया की नज़र रहती है। इसीलिए इसकी क्या सच्चाई है, इसमें क्या आगे होगा, क्या जो इन्होंने एक आखिरी ट्वीट अभी किया है आज थोड़ी देर पहले, सात आठ घंटे पहले जो इन्होंने ट्वीट किया है, इसमें इन्होंने कहा कि हमारे पास भी बहुत से राज हैं और हमारा भी बहुत बड़ा इसमें स्टेक होल्डर है, या तो हमारे जितने स्टॉक्स हैं उनको खरीदने के लिए board of directors तैयार हैं, जो उनके लिए बहुत बड़ी इकोनॉमिक हार्डशिप होगी जिसको आज के रेट में उनको लेना होगा। और तमाम राज हैं, अगर हमने भी शेयर किए तो बड़ी दिक्कत होगी, यानी इन्होंने भी इसको अपने दिल पे ले लिया है। तो ये दिल की लड़ाई, दिमाग की लड़ाई, artificial intelligence की, की दुनिया में क्या नए गुल खिलाएगी, इस पे रहेगी हमारी नज़र। और इस पे हम आप पे नई नई बातों के साथ, नए नए खुलासों के साथ आपके बीच में आते रहेंगे। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, कमेंट करिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। नमस्कार।